Etawah जिले के चौथे चरण में लोकसभा का चुनाव संपन्न हो चुका है। सभी प्रत्याशियों की किस्मत ईवीएम में कैद हो चुकी है। यहाँ सपा प्रत्याशी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं तो भाजपा प्रत्याशी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। लेकिन सपा प्रत्याशी की सुरक्षा में लगी दो पुलिसकर्मी को हटा लिया गया है। सुरक्षा से पुलिसकर्मियों को हटाए जाने के बाद सपा के लोग काफी नाराज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। सपा प्रत्याशी का कहना है कि अक्सर ऐसा होता है कि चुनाव के बाद मतगणना होती है, तब तक सुरक्षा में पुलिसकर्मी लगे रहते हैं, लेकिन हमारी सुरक्षा में लगे दोनों पुलिसकर्मियों को हटा लिया गया। वहीं सपा प्रत्याशी Jitendra Dohre ने अपनी सुरक्षा में लगाए गए दो पुलिसकर्मियों को हटाए जाने के मामले में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक से अपने कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात की। मुलाकात के बाद उन्होंने एक प्रार्थना पत्र भी निर्वाचन अधिकारी को भेजा है, जिसमें उन्होंने मांग की है कि हमारी सुरक्षा में लगे दोनों जवानों को हटा लिया गया है, लेकिन हम चाहते हैं कि दोनों जवानों को सुरक्षा में लगाया जाए। उन्होंने इस मामले में कहा कि हमारे ऊपर कभी भी हमला हो सकता है। अगर हमारे ऊपर किसी भी तरीके का हमला होता है तो उसके लिए जिला प्रशासन जिम्मेदार होगा।
मैं इंडिया गठबंधन समाजवादी पार्टी Etawah से लोकसभा प्रत्याशी हूँ। मुझसे सत्रह तारीख की रात को जो हमें सुरक्षा व्यवस्था मिली थी वो हमसे रात को वापस करा ली गई है और मैं उसी संबंध में SSP साहब से मिलने गया था और SSP साहब अंदर चैम्बर में बैठे हुए थे। मैं बाहर इंतज़ार कर रहा था, पंद्रह से बीस मिनट तक मैंने इंतज़ार किया, उनका कोई जवाब नहीं आया मिलने का। तब मुझे मैंने फिर चुनाव आयोग को ये भेज दिया है और मैं यही चाहता हूँ कि मुझे चुन, चुन, मुझे सुरक्षा व्यवस्था मुहैया कराई जाए। मुझे कभी भी रूलिंग पार्टी से और इनके रूलिंग पार्टी से मुझे खतरा है, क्योंकि मैं प्रत्याशी हूँ। प्रत्याशी होने के नाते मैं कहीं भी जाता हूँ, मैं बहुत ही हल्का महसूस करता हूँ अपने आप को। इसलिए मुझे यहाँ का प्रशासन सुरक्षा मुहैया कराए और कभी भी मुझे घटना घटित होती है तो यहाँ का प्रशासन जिम्मेदार है। और जबकि नियम है कि जब तक काउंटिंग नहीं हो जाती है तब तक सुरक्षा वापस नहीं ली जाती है।
फिलहाल इस दौरान पार्टी के कार्यकर्ता पुलिस प्रशासन से काफी नाराज होते हुए दिखाई दिए और फिर से सुरक्षा में जवानों को लगाए जाने की मांग करते दिखे। Punjab Kesari टीवी के लिए Etawah से अरविंद कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ।